Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए दो बड़े शेयर की बात करेंगे। अभी तक खामोश है, कोई बहुत बड़ी रैली दी नहीं है, जस्ट मोमेंटम पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। एक एक करके दोनों को समझेंगे। बड़े शेयर है अपनी इंडस्ट्री में, नाम है दोनों का और ब्रांड नेम भी मैं कहूंगा। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। Long term investment की जब भी बात आती है तो हम बात करते हैं बड़े टाइम फ्रेम्स की। ध्यान रखना, बड़े टाइम फ्रेम्स में आता है मंथली, वीकली और डेली का टाइम फ्रेम। अब बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से इसको चीज़ को समझना और आपको जैसा मैं कहता हूँ कि बहुत कुछ सीखने को होता है इन वीडियोस के माध्यम से। ये प्राइस एक्शन की पूरी सीरीज आपके लिए रेडी है, आप इसको देखिए और समझने सीखने की कोशिश कीजिए। बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर बारीकी से आपको समझाई गई है, लेकिन प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। देखिए, आपको लगता है ऐसा होगा कि वीडियोस देख के या थोड़ा बहुत बेसिक सी चीज़ें समझ के आसानी से चीज़ें मैं कहूँगा दिमाग में बैठ जाएंगी, लेकिन मैं आपको कहूँगा देखिए आप देख लीजिए कुछ भी, कहीं से भी कितनी किताबें पढ़ लीजिए, लेकिन जो चीज़ दिमाग में बैठेगी ना वो आपकी खुद की मेहनत यानी कि प्रैक्टिस से बैठेगी। और प्रैक्टिस के लिए आपको रेगुलरली कहा जाता है कि एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 50 स्टॉक्स पर डे के देखना स्टार्ट कीजिए। 50 स्टॉक, चार चार्ट्स, मंथली, वीकली, डेली और आवरली, यानी कि 200 चार्ट्स पर डे के। और एक मंथ के एंड तक आपके पास 5000 चार्ट्स का कलेक्शन होता है जो आपने देखे हैं। तो बहुत कुछ आपके पास होता है, तो इसलिए ये प्रैक्टिस जरूरी है, इसको स्टार्ट कीजिए। हम बात करने वाले हैं Godrej Industries Ltd 502 का प्राइस, क्या ये 502 का प्राइस और गोदरेज इंडस्ट्रीज जरा देखिए, ये 16-17 हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, लेकिन स्टॉक में क्या कमी है? इसके रेवेन्यू को देखिए 16,000 करोड़, इसके प्रॉफिटेबिलिटी को देखिए 1600 करोड़। क्या कोई कमी दिख रही है आपको 16,000 करोड़? ये देखिए 1600 करोड़ को ना रेवेन्यू में कमी है ना प्रॉफिटेबिलिटी में कमी है, लेकिन शेयर का प्राइस क्यों नहीं भागा अभी तक? शेयर का प्राइस कहाँ पे है देखिए, बिल्कुल जड़ पे। अगर आप शेयर का प्राइस देखते हो तो ये 499 का लेवल है। कितना है देखिए, फिर से अभी बताएंगे आपको, 499 लेवल। ये देखिए, ये मैंने लिखना अभी से स्टार्ट किया, कुछ लोगों के फीडबैक आए थे उनको ये 499 यहाँ पे दिखता नहीं, क्योंकि बहुत छोटी, बहुत बड़ा एरिया हम कब्जा करते हैं। देखिए उस एरिया को कब्जा कर रहे हैं तो उसमें जो स्केलिंग है वो छोटी हो जा रही है, देख रहे हो। अब साथ में अगर आप देखोगे तो ये साइकिल स्टार्ट हो रही है। और मैं अगर इंपॉर्टेंट पार्ट आपको दिखाऊं तो देखिए 499 का ये प्राइस है करंट, ये देखिए एक मोमेंटम बॉक्स बनता हुआ। अगर आप ओवरऑल देखोगे समझोगे तो ये चीजें देखिए बहुत ही बेहतरीन तरीके से डाइवर्जेंस भी देखने को मिल रहा है, तो बहुत कुछ यहाँ पे है, बट इससे ज्यादा उम्मीद नहीं रखेंगे, इससे उम्मीद रखेंगे इस लेवल से एटलीस्ट हमें ये जोन दे, मतलब 650 से, बट 500 के लेवल से 650 तक जाना अपने आप में एक बड़ी रैली है। एटलीस्ट इतना स्टार्टिंग में मूव दे। ये वीकली चार्ट है, कौन सा चार्ट है? गोदरेज इंडस्ट्री का वीकली चार्ट है, और आगे की कहानी फिर इसके बाद एक नई कहानी स्टार्ट करेंगे। लेकिन पहला जो पॉइंट हमारे पास है वो ये लेवल है, इसका ऑल टाइम हाई के इर्द गिर्द 650 से 675 ये जोन है। फिर से कोशिश करूंगा लिखने का, ये जो ऊपर का जोन है आप देख सकते हो क्या है, 650 से लेके 675 का जोन है। कौन सा जोन है? 675 का ये जोन है, ठीक है। तो ये हमारे पास इंपॉर्टेंट क्या है, मोमेंटम बॉक्स, ये गोदरेज इंडस्ट्रीज आपके सामने आ रहा है। तो चलिए ये तो हमारे सामने गोदरेज इंडस्ट्री आ गया, लेकिन आप थोड़ा सा टाइम फ्रेम को छोटा करते हैं। बड़ा टाइम फ्रेम आप देख लीजिए, छोटा टाइम फ्रेम थोड़ा सा और छोटा करते हैं टाइम फ्रेम को। अगर आप थोड़ा और छोटा टाइम फ्रेम को करोगे तो आपको दिखेगा डेली चार्ट। डेली चार्ट में आपको दिखेंगे बेहतरीन तरीके के स्मार्ट मनी के वॉल्यूम्स। स्मार्ट मनी के वॉल्यूम के साथ फिर आपको दिखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जरा ध्यान दीजिए। और कौन से पॉइंट्स की बात हो रही है देखिए, देख रहे हो लो पॉइंट्स जो हमें बिल्कुल वीकली पे डाइवर्जेंस दिखा रहे थे, ये लो पॉइंट देखिए। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो ओवरऑल ये सिचुएशन, प्राइस साइकिल स्टार्ट होती है, देख रहे हो डेली पे प्राइस साइकिल ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, तो थोड़ा सा ऊपर जरूर गया है लेकिन इतना ऊपर नहीं है, अभी जस्ट कंसोलिडेशन रेंज में कहूंगा। इसीलिए आपको कहते हैं जब आप बड़े टाइम फ्रेम को फॉलो करते हो तो आपके पास बहुत मौका होता है एंट्री का, पूरा 40 50 100 पॉइंट का रेंज होता है आपके पास एंट्री का, क्योंकि अपना टारगेट क्या है, ये लेवल 650 से 675 का। तो फिर से जैसे मैंने क्या कहा था, अभी लिखा था पॉइंट 499 का ये जोन बहुत इंपॉर्टेंट। डीप स्टॉप लॉस हमारे पास ये अवेलेबल है, उससे इमीडिएट स्टॉप लॉस यहाँ पे है, तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट। तो चलिए अब मैं यहाँ पे आपके सामने, ये तो हमने बात कर दी डेली टाइम फ्रेम की, क्योंकि दो स्टॉक के बारे में बात करना है। उससे पहले एक और स्टॉक आपको दिखाऊंगा, ये ग्लेनमार्क। ये ग्लेनमार्क का वीकली चार्ट देख रहे होंगे तो स्टार्टिंग में जैसी एक पॉजिटिविटी सी ग्लेनमार्क में देखने को मिली, मैं आपके सामने आरएसआई और एमएसीडी भी रखने की कोशिश करूंगा ग्लेनमार्क की, ताकि आप रिलेट कर पाओगे। जैसी पॉजिटिविटी बनी, यहाँ पे ये लेवल कंसोलिडेशन था, डेली पे साइकिल स्टार्ट हो रही थी, तो ये स्टॉक हम आपके लिए लेके आए थे। और जब आपके लिए स्टॉक आया था तो आई थिंक उस आपके सामने इसका प्राइस था 440 के रीजन। क्या प्राइस था इसका? 440 का, 440 के अराउंड का प्राइस था, 440 से 450 का जोन ही आई थिंक ये प्राइस का था। और हमारा जो टारगेट जोन था सबसे पहले यहाँ पे क्या टारगेट जोन था, ये लेवल देखिए 530। दूसरा टारगेट जोन ये जोन, ये जो पूरी ब्लू कैंडल है ना, ब्लू कैंडल का जोन, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट जोन था। क्यों जोन था ये? गिरने से पहले का ब्लू कैंडल, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट जोन था। प्राइस देखिए कहाँ तक गया है, मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आपको यकीन नहीं होगा ये देख सकते हो आप ग्लेनमार्क को, द फार्मा प्लेयर, देख रहे हो इस पार्ट को, ये लेवल देखिए कंसोलिडेशन, अब और ऊपर का जो जोन है देखिए ये, ये लेवल बहुत आसानी से इसने टच कर दिया है, पहला वाला। कंसोलिडेशन करेक्शन की उम्मीद करेंगे फिर आगे की रैली की। आपको यार कितना बढ़िया है, किस लेवल से ग्लेनमार्क गया, 400 की रेंज थे और कहाँ तक गया देखिए पहला ये जोन, अभी तो इससे ऊपर का जोन और आगे है, इससे ऊपर का जोन ये देखिए ये 900 हज़ार का जोन, फिर और आगे जोन, लेकिन अभी फर्स्ट लेवल पे कंसोलिडेट कर रहा है। तो बढ़िया रैली मैं कहूँगा, अगर परसेंटेज वाइज देखते हो तो इस लेवल से ऑलमोस्ट 50%, 40 टू 50% मान के चलिए आपको रैली थी। अब अगले स्टॉक की तरफ क्यों मैं इसकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि वीकली पे 200 SMA हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, 200 SMA की साइकिल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और जैसे जैसे टाइम फ्रेम बढ़ता रहता है, मतलब 5 मिनट से 15 मिनट, 15 से आवरली आए, आवरली से आपने डेली, वीकली, मंथली को देखोगे, उसी हिसाब से आपका 200 SMA का इंपॉर्टेंस और बढ़ता जाता है। मतलब वीकली पे 200 SMA की साइकिल और स्ट्रांग होती है, क्योंकि वहां पे आपको ज्यादा कंसोलिडेशन चाहिए होता है। डेली पे बढ़िया, मंथली पे और बढ़िया। अगर मैं आपको निफ्टी का 5 मिनट का ही चार्ट दिखा दूं आज का, तो ये कितना क्लीन चार्ट है। आप कहोगे वाह क्या क्लीन चार्ट आपको देखने को मिला। रैली 200 SMA की साइकिल स्टार्ट इस रैली से, और उसके बाद प्राइस आते आते देखिए 200 SMA पर रुकता है। और देखिए ये मूव देखिए, बड़ा मूव कब स्टार्ट हुआ, एनजीटी, क्या कहते हैं इसको, एलजीटी, लंदन जोन देख सकते हो, न्यूयॉर्क जोन हमारे पास कमोडिटी मार्केट में है, लंदन जोन। आप देखिए बढ़िया रैली आपको देखने को मिली, क्योंकि पॉजिटिव साइकिल, रिस्क डीप से डीप रिस्क आपके पास अवेलेबल है। एक बार रिस्क मिल जाता है कि हाँ कहाँ पे आपका स्टॉप लॉस है, फिर तो आप बेधड़क मैं कहूंगा उससे जा सकते हो बिना टेंशन, क्योंकि आपको पता है कि भाई यहाँ आएगा हमें एग्जिट मारना है। ये तो निफ्टी की बात करिए, अब अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं जिसका नाम है Berger paint. Berger paint India को देखिए, क्या प्रॉफिटेबिलिटी में कोई कमी है? दस हजार करोड़ का रेवेन्यू, आठ हजार छह, आठ सौ साठ करोड़ का प्रॉफिट, देख रहे हो, दस हजार करोड़, आठ सौ साठ करोड़ का प्रॉफिट, आठ सौ करोड़ का, सात सौ करोड़ का, छह सौ, चार सौ, पांच सौ, देख रहे हो प्रॉफिटेबिलिटी है, रेवेन्यू है, लेकिन प्राइस शांत बैठा हुआ है, खामोश बैठा हुआ है। लेकिन इस खामोशी के लिए जरा देखिए कितना इंपॉर्टेंट ये खामोशी का लेवल देख सकते हो आप। धीरे धीरे चीजें पार हुई और यहां से मूव स्टार्ट हुआ, लेकिन अभी अभी तो जस्ट साइकिल स्टार्ट ही हो रही है। तो जब इस स्टॉक को ये कितना है, 680 का प्राइस, 680 से जाना है 860 के लेवल पे, यानी कि ऑलमोस्ट दो सौ, एक सौ अस्सी से 200 पॉइंट के ऊपर की रैली तय करनी है। तो आपको दिखा रहा है ये, ये खामोशी की कंसोलिडेशन और ये जोन, ये कौन सा, कौन सा स्टॉक है, ये हमारे पास बर्जर पेंट। तो चलिए छोटे टाइम फ्रेम पे जाते हैं। देखिए वीकली पे 200 SMA का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है और साथ में इस तरीके का यहाँ पे देखिए equal lows kind of scenario आपको देखने को मिल रहा था और इंपॉर्टेंट इसकी बढ़ जाती है, देख रहे हो, ये देखिए ये इक्वल लोज। और दूसरा अब देखिए मोमेंटम में हम आ गए हैं, ऑल्दो थोड़ा सा मैं कहूँगा ऊपर ही जा गया है। अगर डेली टाइम फ्रेम में देखोगे तो साइकिल ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है और इसकी साइकिल की स्टार्टिंग का जो अपॉर्चुनिटी था वो यहाँ से स्टार्ट हुआ, देखिए 600 की रेंज से, तो अभी 70-80 पॉइंट का, लेकिन एक बड़ा मूव जो है जिसकी उम्मीद है वो अभी तक यहाँ पे पेंडिंग है और जल्द से जल्द उम्मीद करेंगे उस बड़े मूव की। और इस स्टॉक से जो टारगेट रहेगा एक्सपेक्टेशन वो रहेगा यही 860 के अराउंड का। ऑल टाइम हाई यहाँ पे रहा हुआ है, यहाँ से यहाँ तक की जर्नी। तो ये कौन सा स्टॉक हमारे पास? Berger paint. Deep stop loss हमारे पास 526 का, उससे इमीडिएट स्टॉप ये जो लास्ट लोज पॉइंट है इनके ऊपर देखिए यहाँ पे 568 का, उससे नीचे देखिए 549 के अराउंड का, तो बहुत इंपॉर्टेंट। तो हमने दो स्टॉक का जिक्र किया आज, गोदरेज इंडस्ट्रीज और बर्जर पेंट। बर्जर पेंट बड़ा स्टॉक है, देख सकते हो, बड़ा शेयर जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन पैंसठ हजार करोड़ का है और पेंट इंडस्ट्री में एशियन पेंट के बाद इसी का नाम है। एशियन पेंट के बाद पेंट इंडस्ट्री में इसी का नाम है। तो सेकंड लार्जेस्ट पेंट का ये स्टॉक है, fourth largest paint company Asia के अंदर, देख रहे हो। तो चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूँ वीडियो को और उम्मीद करता हूँ बहुत कुछ सीखने को आपको मिलता होगा इन वीडियोस के माध्यम से। सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। ग्लैंडमार्क का पुराना वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो उसको जरूर देखें, ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप उसको भी देख सकते हो और सीखते रहिए। और साथ में लाइक जरूर किया कीजिए, देखिए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमें मोटिवेट करने के लिए देखिए कमेंट करते रहें, लाइक करते रहें। Thank you, thank you for watching the video.